परती दोस्तों मैं हो काजल और आज में रियक्शन करने वाली हूँ जब हजरत मुसा अले सलाम ने अल्ला को देखा तब क्या हुआ तो चैनले वीडियो शुर करते हैं फिरौन दूब गया मुसा अले सलाम बनी इसराइल को लेकर आगे बढ़े आगे पहुँचे तो अल्ला ताला ने मुसा अले सलाम को कुहे तूर पे बुलाया और कहा क्या है मुसा हम तूमें अपनी किताब देंगे तूमें कुछ खास आहकामात देंगे उसके लिए तूमें तूर पहाड के उपर आना पड़ेगा और चालीस दिन तक मुसा अले सलाम तूर पहाड पे थे और आपको एक बात बतातू मैं कि मुसा वो इकलोते नभी है जिन से अल्ला ने डायरेक्ट बात किया है किसी फरिश्टे का पीच में वास्ता नहीं था अल्ला ने डायरेक्ट बात की है मुसा से जब भी बात की है तो हदरते मुसा ने का किया है अल्ला मैं आपको देखना अल्ला ने का लंतरानी तुम मुझे कभी नहीं देख सकते बाद अल्मा ने कहा है कि अल्ला ताला को मुसा ने का लंतरानी अल्ला ने का तुम मुझे कभी नहीं देख सकते इससे पता चला कि अल्ला को कोई देख नहीं सकता कभी नहीं देख सकता मगर ये बात गलत है दुनिया की आँख से अल्ला को कभी नहीं देखा जा सकता लेकिन आखरत में लोग अल्ला का दीदार करेंगे जन्नत ही जब जन्नत में जाएंगे तो अल्ला ताला का दीदार करेंगे ये قुरान से भी साबिते और हदीश से भी साबिते तो दुनिया की आँख से कोई अल्ला को नहीं देख सकता हमारे नभी अल्लाहुलाई लिए जब मैराज पर गए तो सही बाती है कि आपने अल्ला को नहीं देखा आपने अपने रब का दीदार नहीं किया जैसा के बॉखारी की रवाय hat तो अल्लाने कहा के मुसा एक काम करो तुम इस पहार को देखो इस पहार के ओपर हम अपनी तजलीГ उतारते हैं तुम इस पहार को देखो अगर ये पहार अपनी जगे परकडार रह गया तो तुम मुझे देख लोगे जब अल्ला ने अपनी तजली उतारी है पहाड के उपर पहाड रिजा रिजा होगे और मुसा बेहोश होके गिर पड़े जब मुसा होश में आए तो कहने लगी आए लगा आए लगा मैं तौबा करता हूँ अब आज के बाद मैं ये ऐसी डिमांड नहीं करूँगा ऐसा मुतालबा नहीं करूँगा मैं तुझको देखना चाहता हूँ जब मुसा अलिएसलाम तूर पहाड से वापस गए तो देखा उनकी कौम ने बच्छडे का को अपना माभूत बना लिया उनकी कौम में सामेरी नाम का एक आदमी था उसने सोने को पिगला करके एक बच्छडा तयार किया और उस बच्छडे के अंदर ऐसा कुछ सिटम बना दिया जब हवा चलती थी तो बच्छडे से आवास निकलती थी तो बनी इसराइल से कहा उसने कि यही तुमारा खोदा है और इसी से मिलने के लिए मुसा गए तो बनी इसराइल उसके आगे सज्ड़ा करने लगे जब मुसा अलिएसलाम आये और देखा कि उनकी कौम बच्छडे की अबादत में लग गई है तो सबसे पहले अपने भाई हारून को पकड़ा जिनको अपना जानशीन बना के गए अपने भाई हारून की दाड़ी पकड़ ली और कहा कि मैंने तुझको अपना जानशीन बनाया था तुने यही मेरी जानशीनी नवाई ये मेरी कौम बच्छडे की अबादत में लग गई कहा कि मेरे भाई पहले मेरी बात सुनो, मेरी दाड़ी छोड़ दो, मेरा बाल छोड़ दो, पहले मेरी बात तो सुनो. यह सब आपस में जगड़ा कर रहे थे. और मैंने समझाने की कोशिश की। लेकिन मैंने देखा कि अगर मैं जदा इंटर्फेर करता हूँ तो बात जदा पढ़ जाएगी मैंने आपके आने का इंतजार किया मैंने और कुछ नहीं किया मुसा रिसलाम ने बोलाया सामरी को बोला ये बता तुने ये क्या किया है तो सामरी जवाब क्या देता है कि मैंने हजरते जिबरील के घोड़े के नीचे से मिट्टी ले ली और उस मिट्टी को मिला करके मैंने ये सोने का बच्छडा बनाया है ताकि लोग इसकी अबादत करें हजरते मुसा ने कहा सामरी से सुन आज के बाद तुझे अल्ला ताला की तरफ से ये सजा मिलती है कि आज के बाद तुझे जिन्दगी भर जो छुएगा वो बीमार हो जाएगा तेरी ये सजा है तुने बच्छडे को माबूत बना के मेरी قوم को शिर्क में डाला अब तुझे ये सजा मिलती है कि तुझे जिन्दगी भर अंटचेबूल हो जाएगा तुझे जो टच्छ करेगा बीमार पड़ जाएगा अब सामरी का हाल ये हो गया कि जो उसे छूता था वो बीमार हो जाता था और वो खुद भी बीमार हो जाता था लेहाजा जब कोई सामरी के पास से घुजरता था उगे था ला मैसास ला मैसास मुझको मत छूओ मुझको डश मत करो और उसके बाद रज़त मुसा ने कहा कि तेरा ये जो सोने का माबूद है ना देख इसका मैं क्या अंजाम करता हूँ उसको आग में जला के हजरत मुसा आले सलाम ने पानी में फिकवा दिया वीडियो बहुत इंपरमेट्यो था और हजरत मुसा आले सलाम के वारे में हमने ये वाकिया सुना है कि जब वो अल्ला से मतलब उनकी ख्वाइश थी कि हम खुदा को देखे और ये कौन नहीं चारता हर किसी को ख्वाइश होती है कि हम खुदा को देखे लेकिन ये बहुत मुश्किल है लेकिन उस वक्त आज के दौर में तो मतलब बहुत ही ज्यादा मुश्किल है लेकिन उस वक जो मतलब नभी आते थे पेगमर आते थे वो खुदा की तरफ से होते थे वो खुदा के मैसेंजर होगा करते थे लेकिन मतलब वो इतने पाक दिन होते थे कि खुदा उनसे मतलब उनके जरिये से वही बेचते थे और जो कुछ किताब हैं जो भी आास्मानी किताब हमां पर उनके मतलब के बड़ों को अ किस तरह से आपको जीवन भीताना है और मुसा अ.सलाम के वक्त जो किताब उतारी तो उस वक्त कुदा कहा कि तुम्हारे जरिये से मैं किता उतारूँगा लेकिन उस वक्त डारेक्ली बात मुसा अले सराम से की क्योंकि खुदा किसी से डारेक्ली बात नहीं करते थे वो फरिस्तों के जरिये से ही करते थे लेकिन मुसा अले सराम से उन्होंने डारेक्ली बात की लेकिन मुसा अले स सकते हैं कि खुदा को हम इंसानी आखों से बिल्कुल भी नहीं देख सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं कभी भी नहीं देख सकते हैं कायावत के करीब मतलब जब सबका हिसाब लिया जाएगा तब हम खुदा को देख सकते हैं ये लिखा गया है और उसके बाद जो सामरी नाम का इंस कि उसने वो मिट्टी ली और उसका जो उप्योग है वो इस तरीके से किया कि लोगों को बेहकाई और लोगों को इस रहा मतलब गलत रहा पर वो लेके जा रहा था तो यह सारी जो चीजे हैं हुसा अले सलम ने समेट ली लोगों को समझाया और बाद में जो भी हुआ आप सब उसको मतलब यह वाकिया पता है तो वीडियों आपको इससा लाना चरूर कमेंट कीजे तो चलिए मंगले वीडियों